यदि अगर इन्होंने कहीं पे आज तक एक वृक्ष लगाया है इस वन पंचायत के अंतर्गत, एक तार बाड़ की है, तो ये मुझे बता दें उस स्पॉट को मैं फांसी पे चढ़ने के लिए तैयार हूँ और मैं इस बात को स्वीकार करूँगा, अंगीकृत करूँगा कि हाँ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने ये किया। सी यहाँ पर व्यवस्था के नाम पे कोई चीज़ नहीं थी। यहाँ पे एक हॉस्पिटल है छः महीने का यात्रियों के लिए, उस हॉस्पिटल में कोरोना काल से इनका फार्मासिस्ट नहीं बैठा, इनका टेंट आज भी यहाँ अंदर पड़ा हुआ है हॉस्पिटल वालों का, परंतु कोई कार्मिक नहीं आया। यदि अगर कोई गिरता है, कोई यात्री बीमार होता है, उसके लिए कोई सुविधा नहीं है। तो भाई आप जब यहाँ इस स्थान के लिए सुविधा नहीं दे सकते हैं तो आप कर क्या सकते हैं?
हमारे हकों पर डाका डालना बंद करो। बंद करो बंद करो। हमारे हकों पर डाका डालना बंद करो। बंद करो बंद करो। हमारे युवाओं का रोजगार छीनना बंद करो। बंद करो बंद करो।
एक सौ अठानबे परिवार मैठानी रहते हैं, जिनको आदिगुरु शंकराचार्य की परंपरा से तुंगनाथ मंदिर पूजा का अधिकार है, जो नॉन पेड है, जिनको कोई वेतन नहीं मिलता, जो यात्रियों पर डिपेंड करता है। हमारे भंडारी लोग हैं, हमारे थौर लोग हैं, हमारे नेगी लोग हैं, हमारे जो है ये राणा लोग हैं, तमाम लोगों की आजीविका मंदिर तुंगनाथ से टिकी हुई है। हमारा आरक्षित वन क्षेत्र रुद्रप्रयाग है, वहाँ के उप वन संरक्षक महोदय द्वारा अभी इक्यावन लोगों को नोटिस जारी कर दी गई है। और जो हमारा ये चोपता सेंचुरी क्षेत्र बता रहे हैं, इसमें सैंतीस लोगों को जो है नोटिस जारी किए गए हैं, जिनकी तारीखें जो है उप वन संरक्षक केदारनाथ में चल रही है। जो ये नोटिस दिए गए हैं हमारे लोगों को, तो मेरा सरकार से, अपने अधिकारी वर्ग से निवेदन है कि आप अपनी प्रक्रिया को बंद कर दें। यदि अगर शासन ने इस तरीके से हमारे बेरोजगारों को जो कोरोना काल में यहाँ घर आए हैं, इनके पास केवल इस पर्यटन के अलावा कोई मुद्दा नहीं है। और Uttrakhand सरकार पर्यटन को अहम मान रही है, पर्यटन को बढ़ावा देना चाह रही है, दूसरी तरफ से आप स्वरोजगार करने वालों को हटाना चाह रहे हैं, तो किस प्रकार से पर्यटन बढ़ेगा? मैं शासन दो मुही दो मुही नीति ही मैं इसकी सरकार को कहूँगा कि एक तरफ से पर्यटन को बढ़ावा देने की बात कर रहे हैं, एक तरफ से यहाँ के लड़कों को हटाने की बात कर रहे हैं।
दो मुही नीति कहीं
यदि अगर ये इतने लड़के, इक्यावन लड़के नोटिस में हैं, सैंतीस यहाँ से हैं, सौ लोग हो गए, उसके परिवार में यदि अगर दो ही बच्चे भी हैं तो चार सौ लोग हो गए, चार सौ उसके कार्यकर्ता हो गए, यानी मैं समझता हूँ कम से कम दस हजार लोगों का जो है रोजगार ये छीन रहे हैं। और ये अगर सरकार में हिम्मत है तो ये इन लड़कों को जिनको जो नोटिस जारी कर दिए जा रहे हैं, पहले इनको रोजगार देने की कोशिश करें। ये अगर रोजगार नहीं देती है तो इनको हटाने का भी अधिकार नहीं है। बिल्कुल। अस्सी वर्ष पूर्व से हम यहाँ पे रह रहे हैं, हम लोगों के यहाँ पे प्राचीनतम मकान थे, क्यों नहीं हमारे मकानों को जो है उस समय मानचित्र में दिखाया गया, क्यों नहीं हमारी झोपड़ियों को मानचित्र में दिखाया गया। और मैं समझता हूँ आज की डेट पे कि सबसे बड़ा दुर्भाग्य है कि जो अधिकारी अधिकार के रूप में जनप्रतिनिधि जो कहलाते हैं, जनसेवक जो कहलाते हैं, वो किसी पत्र को पढ़ नहीं रहे।
2006 वन नियमावली संशोधित जो की गई 2005 जो बनी 2008 में जो नियम इन्होंने बनाए, उस नियमावली के तहत हम लोगों के परंपरागत हक हकूक हैं। उसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि 25 वर्षों से पूर्व जो लोग रह रहे हैं उनके अधिकार हैं। अब ये कहते हैं कि साहब नहीं है, नहीं है का तात्पर्य क्या है कि उस समय जो वो नियमावली बता रही है कि इनकी झोपड़ियां थी, हम लोग झोपड़ी में रहते थे, हम यहाँ गाय रखते थे, हम यहाँ भैंस रखते थे, हम बकरी रखते थे। जब ये वन अध्यादेश जारी हुए, यहाँ जो है चीता भालू वगैरह वगैरह बहुत ज़्यादा हो गए। हमारी गायें बाघ मार देता है, हमारी बकरियों को मार दिया। उसके बाद धीरे धीरे सन उन्नीस सौ बासठ में जब ये रोड बनी तो इस रोड के बनने से जो हमारी पुरानी चट्टियाँ थी उनमें बड़े बड़े बोल्डर पड़ गए। लोग वहाँ से जो है अन्यत्र स्थानों पे माइग्रेट हो गए। होना ही था क्योंकि हमारी आजीविका से जुड़ा हुआ प्रश्न था। अभी हमारे गांव में एक सौ अट्ठानबे परिवार मैठाणी रहते हैं, जिनको आदिगुरु शंकराचार्य की परंपरा से तुंगनाथ मंदिर पूजा का अधिकार है, जो नॉन पेड है, जिनको कोई वेतन नहीं मिलता, जो यात्रियों पे डिपेंड करता है। हमारे भंडारी लोग हैं, हमारे थौर लोग हैं, हमारे नेगी लोग हैं, हमारे जो है ये राणा लोग हैं, तमाम लोगों की आजीविका मंदिर तुंगनाथ से टिकी हुई है। वर्तमान में नोटिस जारी होते हैं कि साहब आपने क्यों हटा दिए, इनसे सूचना अधिकार में मांगते हैं, ये पूरा स्पष्ट जवाब नहीं देते हैं। ये कहते हैं जी ये हमारा आरक्षित वन क्षेत्र है। आरक्षित वन क्षेत्र
जो नियमावली है तो जो इनकी 2005 की नियमावली, ये अपनी नियमावली को नहीं मान रहे।
सबसे बड़ी बात यह है कि सरकार ने जो नियमावली बनाई वो इन अधिकारियों ने पढ़ी ही नहीं है। उस नियमावली के अंतर्गत चाहे वो डीएफओ रुद्रप्रयाग हो या दूसरे डीएफओ साहब हो, उस नियमावली में स्पष्ट है कि उसके अध्यक्ष जो है हमारे श्रीमान जिलाधिकारी महोदय होंगे और उपाध्यक्ष उसमें डीएफओ होगा। ये अगर ये नियमावली को पढ़ते तो संभवतः इसे इस प्रकार की नोटिस जारी करने के अधिकारी नहीं है। फिर ये जो वन पंचायत मक्कू बनी हुई है, ये सबसे पुरानी वन पंचायत है और ये वन पंचायत छब्बीस चार उन्नीस सौ सत्तावन को गठित हुई। ये छब्बीस चार उन्नीस सौ सत्तावन से इस पूरी वन पंचायत की देखरेख, चाहे वो आरक्षित वन क्षेत्र एक करें चाहे दो करें, इस पे जो है पूरा नियंत्रण वन पंचायत मक्कू का था। ये 2008 में 18 में जैसे ए, कोई छत्ते पे पत्थर मारता है, भौरे के छत्ते पर वो काटने को दौड़ता है, उस प्रकार से ये छत्ते से निकल के बाहर आ रहे हैं कि साहब हमारा क्षेत्र है। अरे भाई आपका क्षेत्र है, ये अगर इन्होंने कहीं पे आज तक एक वृक्ष लगाया है इस वन पंचायत के अंतर्गत, एक तार बाड़ की है, तो ये मुझे बता दें उस स्पॉट को, मैं फांसी पे चढ़ने के लिए तैयार हूं और मैं इस बात को स्वीकार करूंगा, अंगीकृत करूंगा कि हाँ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने ये किया। सर ये सबसे पुरानी वन पंचायत है और ये वन पंचायत छब्बीस चार उन्नीस सौ सत्तावन को गठित हुई। ये छब्बीस चार उन्नीस सौ सत्तावन से इस पूरी वन पंचायत की देखरेख, चाहे वो आरक्षित वन क्षेत्र एक करें चाहे दो करें, इस पे जो है पूरा नियंत्रण वन पंचायत मक्कू का था। ये 2008 में 18 में जैसे ए, कोई छत्ते पे पत्थर मारता है भौरे के छत्ते पर वो काटने को दौड़ता है। उस प्रकार से ये छत्ते से निकल के बाहर आ रहे हैं कि साहब हमारा क्षेत्र है। अरे भाई आपका क्षेत्र है ये अगर इन्होंने कहीं पे आज तक एक वृक्ष लगाया है इस वन पंचायत के अंतर्गत एक तार बाड़ की है तो ये मुझे बता दें उस स्पॉट को मैं फांसी पे चढ़ने के लिए तैयार हूँ और मैं इस बात को स्वीकार करूँगा अंगीकृत करूँगा कि हाँ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने ये किया। सी यहाँ पर व्यवस्था के नाम पे कोई चीज़ नहीं थी। यहाँ पे एक हॉस्पिटल है छः महीने का यात्रियों के लिए। उस हॉस्पिटल में कोरोना काल से इनका फार्मासिस्ट नहीं बैठा। इनका टेंट आज भी यहाँ अंदर पड़ा हुआ है हॉस्पिटल वालों का, परंतु कोई कार्मिक नहीं आया। यदि अगर कोई गिरता है, कोई यात्री बीमार होता है, उसके लिए कोई सुविधा नहीं है। तो भाई आप जब यहाँ इस स्थान के लिए सुविधा नहीं दे सकते हैं तो आप कर क्या सकते हैं? बयान उन्नीस सौ सत्तावन से बनी हुई वन पंचायत, सारे रिजर्व फॉरेस्टों में आग लगी, आप लोग भी देखने वाले हैं, पूरा हिंदुस्तान देखने वाला है। Uttrakhand के जंगल जब धधकते हैं तो हमारी सरकार जो है हेलीकॉप्टरों से पानी भेज करके और वहाँ जो है आग बुझाने का काम करती है। उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर के आज तक मक्कू वन पंचायत में बिना इनके ये जितने भी अधिकारी आज उबल रहे हैं, बिना इनके आज तक आग नहीं लगी। इस वन पंचायत में कोई आखेट नहीं हुआ, इस वन पंचायत में कभी अवैध पातन नहीं हुआ, तो आप किस आधार पे करें? ये उन्नीस सौ बासठ की बनी हुई रोड आप देख रहे हैं कि ये बद्रीनाथ केदारनाथ से मुख्य मार्ग है, तुंगनाथ से मुख्य मार्ग है, यहाँ पे कहीं गवर्नमेंट का शौचालय है। इवन जन की पिछले साल पूरी रिकॉर्ड तोड़ यात्रा चली, यहाँ पर व्यवस्था के नाम पे कोई चीज़ नहीं थी। यहाँ पे एक हॉस्पिटल है छः महीने का यात्रियों के लिए, उस हॉस्पिटल में कोरोना काल से इनका फार्मासिस्ट नहीं बैठा। इनका टेंट आज भी यहाँ अंदर पड़ा हुआ है हॉस्पिटल वालों का, परंतु कोई कार्मिक नहीं आया। यदि अगर कोई गिरता है, कोई यात्री बीमार होता है, उसके लिए कोई सुविधा नहीं है। तो भाई आप जब यहाँ इस स्थान के लिए सुविधा नहीं दे सकते हैं तो आप कर क्या सकते हैं? व्यापार नगर इकाई, इको पर्यटन समिति बन रखी है हमारी यहाँ पे।
केवल अपना हक जमा रहे हैं
ये केवल अपना हक जमा रहे हैं। और ये मैं समझता हूँ कि हम लोगों को हटा करके, हमारा पलायन करके, यहाँ तो पलायन आयोग भी बना है हमारे Uttrakhand में। पलायन आयोग ने क्या काम कर दिया यहाँ के लोगों के लिए? क्या यही सोच रहे हैं कि ये जंगल से हटे? हमारे जंगलों के संबंध में जो है इनका एक आयोग भी बना हुआ है, तो उन्होंने क्या हमारे अधिकारों की पुष्टि नहीं की? उन्होंने नियमावली नहीं पढ़ी। ये हम लोगों को हटा करके मैं समझता हूँ कि ये बड़े बड़े जो है ना बिल्डरों को, बड़े बड़े भूमाफिया को, जिन लोगों ने हमने यहाँ जो है इस जंगल को बचाया है, यहाँ बसाने की कोशिश कर रहे हैं।
बिल्कुल।